बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे chicken Manchurian with egg fried rice. Chicken Manchurian के लिए मैंने चिकन ली है क्यूब्स में कट की हुई, हाफ kg है ये। सोया सॉस लिया है हाफ टी स्पून, एक एग लिया है बीट करके, और कॉर्नफ्लावर लिया है 2 टेबल स्पून। सॉल्ट इसके अंदर हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून, वाइट पेपर डालेंगे half teaspoon, black pepper half teaspoon और क्रश चिलीज़ हैं यहाँ पे 1 टीस्पून। इन सबको चिकन में ऐड कर कर मैरिनेट कर देंगे 30 मिनट्स के लिए। जब तक चिकन मैरिनेट होगी हम एग फ्राइड राइस की तैयारी करेंगे। एग फ्राइड राइस के लिए हमने सबसे पहले 3 अंडे लिए हैं, उनको बीट किया है पिंच ऑफ सॉल्ट और ब्लैक पेपर डालकर। पैन में मैंने घी लिया है, आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। जब अच्छे से ये गर्म होगा फिर हम इसके अंदर सारे अंडे डाल देंगे। अंडों को अच्छी तरीके से पकने देंगे, उसके बाद फिर हम उसको इस तरीके से क्रश कर लेंगे। इसको डिश आउट कर लेंगे अलग से। जो सब्जियां मैंने ली हैं एग फ्राइड राइस के लिए उनमें है हरी प्याज हाफ कप, गाजर है क्यूब्स में कट की हुई 1.5 कप, गोभी ली है मैंने 1 कप, और ये अंडे हैं जो अभी हमने बनाए थे। ठीक है, अब सबसे पहले हमने क्या करना है, ऑयल में 2 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे और इसको हल्का सा सौते करेंगे। अब ग्रीन चिलीज इसमें ऐड करेंगे, ये 2 अदद हैं कटी हुई। इनको थोड़ा स्टिर फ्राई करके इसके अंदर हम गोभी और गाजर डाल देंगे। मेरे पास शिमला मिर्च नहीं थी इसलिए मैंने वो यूज़ नहीं की, आप चाहें तो आपके पास अवेलेबल है तो आप वो भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसको मिक्स कर देंगे सारे स्पाइसेस डालकर। 1 टीस्पून ब्लैक पेपर डालेंगे इसके अंदर, 1 टीस्पून वाइट पेपर और हाफ टी स्पून सोया सॉस। साथ ही मेरे पास चिकन स्टॉक है 1 कप, ये भी इसमें ऐड करेंगे। चिकन स्टॉक ज़रूर ऐड करनी है, इससे जो राइस का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आएगा, आप इसको स्किप मत कीजिएगा।
अब मेरे पास 2.5 कप उबले हुए चावल हैं। इनको मैं सारी सब्जियों के अंदर डाल के मिक्स कर दूंगी। और जो अंडे और हरी प्याज हमने रखी थी अब उसको हम दम लगाते हुए शामिल कर देंगे और 15 to 20 minutes के लिए हम इसको दम पे रखेंगे। थोड़ी सी क्लिप मुझसे मिस हो गई थी अंडे और हरी प्याज डालते हुए की। अब ये देखिए मज़ेदार से हमारे एग फ्राइड राइस रेडी हो गए हैं। अब हम Chicken Manchurian रेडी करते हैं। Chicken Manchurian के लिए सबसे पहले हम चिकन को फ्राई करेंगे। ऑयल को अच्छे से हीट होने देंगे, उसके बाद चिकन ऐड करेंगे इसके अंदर और लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे। इसको अलग से सेपरेट रखते जाएंगे। और पहले हम सॉस रेडी करेंगे। सॉस के लिए हमने क्या करना है, ऑयल को हीट करना है और 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट का डालना है। 1 कप प्लेन केचप लिया है मैंने और 1 कप चिली गार्लिक सॉस है, ये भी इसमें शामिल करेंगे। साथ ही इसमें जाएगा salt 1 teaspoon, paprika powder 1 teaspoon, चीनी शामिल करेंगे इसके अंदर 1 टीस्पून। इन सबको हम मिक्स करेंगे और जो हमने चिकन फ्राई करके रखी थी वो अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। ये मेरे पास प्याज है स्क्वायर में कट की हुई, ये एक अदद है, ये भी इसके अंदर शामिल कर देंगे हम। और साथ ही लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे चिकन स्टॉक का, ये 1 कप के करीब है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं कि आपने ग्रेवी कितनी रखनी है। पानी नहीं डालेंगे इसके अंदर, हम जस्ट चिकन स्टॉक ही डालेंगे। अब मेरे पास रेड चिली फ्लेक्स हैं हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर का है, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ ही इसके अंदर हम शामिल करेंगे कॉर्नफ्लावर है ये मेरे पास 2 टेबल स्पून, उसको मैंने पानी के अंदर मिक्स कर लिया था और हम वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये ग्रेवी को थिक करने के लिए यूज़ होता है। आप इसकी क्वांटिटी अकॉर्डिंग टू थिकनेस के एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब इसको 5 से 10 मिनट के लिए हम पकाएंगे और लास्ट में हम इसके अंदर थोड़ी सी हरी प्याज ऐड कर देंगे खुशबू के लिए। और ये मज़ेदार सा Manchurian हमारा रेडी हो गया है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।